तो दोस्तों Stree 2 film box office पर ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। तो वही आज हम बात करेंगे श्रद्धा कपूर की फिल्म स्त्री 2 और सनी देओल की फिल्म Gadar 2 की 21 दिनों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, और आपको बताएंगे कौन सी फिल्म ने मारी शुरुआती 21 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर बाजी, कौन बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म बनी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आप श्रद्धा कपूर की फिल्म स्त्री 2 या सनी देओल की फिल्म Gadar 2 में से कौन सी फिल्मों को एक बेहतरीन फिल्म मानते हैं, हमें कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सनी देओल की फिल्म Gadar 2 के बारे में। तो आपको बता दूं अनिल शर्मा के डायरेक्शन से बनने वाला ये फिल्म अपने पहले दिन 40 करोड़ 10 लाख का कलेक्शन किया, तो दूसरे दिन 43 करोड़ का, तीसरे दिन 51 करोड़ का और Gadar 2 फिल्म अपने पहले हफ्ते दो सौ चौरासी करोड़ का कारोबार किया, जबकि दूसरे हफ्ते फिल्म ने कमाए थे एक सौ चौंतीस करोड़ रुपये। अगर बात करें फिल्म की 21 दिनों की कलेक्शन की, तो Gadar 2 फिल्म अपने 21वें दिन 8 करोड़ 10 लाख का कलेक्शन किया, जिससे इस फिल्म का कलेक्शन शुरुआती 21 दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चार सौ तिरासी करोड़ का हो गया था। तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 640 करोड़ का आंकड़े को टच कर लिया था। तो दोस्तों अब बात करते हैं श्रद्धा कपूर की फिल्म स्त्री 2 के बारे में। तो आपको बता दूं स्त्री 2 फिल्म 2018 में आई स्त्री फिल्म का सिक्वल है, जिसको 25 करोड़ के बजट से बनाया गया था और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर एक सौ इक्यासी करोड़ की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हुई थी। तो दोस्तों स्त्री 2 फिल्मों का अमर कौशिक ने डायरेक्ट किया, जिसे इंडिया में 3000 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया। तो ओवरसीज में सोलह सौ स्क्रीन पर, यानी इस फिल्म को पूरे दुनिया भर में 4600 स्क्रीन के साथ रिलीज़ किया गया। तो दोस्तों अगर बात किया जाए फिल्म की कलेक्शन की, तो स्त्री 2 फिल्म अपने पहले दिन 60 करोड़ का कलेक्शन किया और शुरुआती 9 दिनों तक आते आते इस फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 309 करोड़ का हो गया था। तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 441 करोड़ का कारोबार किया था। और स्त्री 2 फिल्म अपने 19वें दिन 6 करोड़ का कलेक्शन किया और अपने 20वें दिन 5 करोड़ का। अगर बात किया जाए फिल्म की 21 दिनों की कलेक्शन की, तो स्त्री 2 फिल्म अपने 21वें दिन यानी आज इंडिया से लगभग 4 से 5 करोड़ कमाती नजर आ रही है, जिससे इस फिल्म का कलेक्शन शुरुआती 21 दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 502 करोड़ का हो जाएगा। तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 710 करोड़ का आंकड़े को टच कर लेगी। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में श्रद्धा कपूर की फिल्म स्त्री 2 ने मारी बॉक्स ऑफिस पर बाजी और स्त्री 2 बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार।